Hello everyone, welcome to a class of fifth semester TYBCom. Our subject is costing account और टॉपिक चल रहा है reconciliation of cost and financial account. Today is our third lecture. Lecture one में हमने इंट्रोडक्शन किया, लेक्चर टू में हमने सम नंबर वन किया, आज लेक्चर थ्री में हम सम नंबर टू करेंगे। प्रीवियस वीडियो आई बटन में चेक करें, इंट्रोडक्शन वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने आपको ये वर्किंग नोट बताया था, तो ये वर्किंग नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी के बेस पे आपको सम करना है। तो आज का जो सम है हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, from the following prepare statement of reconciliation as per costing record. तो उन्होंने कॉस्टिंग रिकॉर्ड के हिसाब से सम मांगा है और आपको सम दिया हुआ है net loss as per cost record. देखो मैंने आपको loss as per cost, profit as per cost, financial profit, financial loss, चार चीजें बताई थी। सम किसी से भी स्टार्ट हो सकता है और जिससे भी स्टार्ट होगा उसके लिए मेरे लिए वर्किंग नोट इंपॉर्टेंट है। तो हेडिंग याद रखिए, reconciliation statement as on date नहीं, आप डेट लिखेंगे। कॉस्टिंग लॉस से शुरू हो रहा है one lakh seventy two four hundred. Working note अब इंपॉर्टेंट है। कॉस्टिंग लॉस का क्या वर्किंग नोट बताया था मैंने? Costing loss heading, costing financial ये तो कॉमन है, डेबिट क्रेडिट ये भी कॉमन है, साइन बदलते जाएगा हर फॉर्मेट में। अगर ये कॉस्टिंग प्रॉफिट होता तो sign will be add less less add. आज जो हम कर रहे हैं कॉस्टिंग लॉस कर रहे हैं, इसलिए लेस ऐड ऐड लेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉस्टिंग लॉस से शुरू करना है, दो पार्ट है हमारे पास ऐड और लेस का, तो बाकी की एंट्रियां कौन सी ऐड में आएगी कौन सी लेस में आएगी, यही इंपॉर्टेंट है। और इसको सही से लिख दिया तो हमारा सम हो गया। तो हमारा पहला ट्रांजैक्शन है work overhead under recovered in costing. Work overhead expense costing में बोल रहा है, एक्सपेंस कॉस्टिंग में डेबिट साइड आता है, ठीक है, मगर ये बोलता है अंडर रिकवर्ड। ये चीज थियरी बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडर रिकवर्ड और ओवर रिकवर्ड की। Under recovered means opposite side, इसको याद रखना आपको। तो वर्क ओवरहेड कॉस्टिंग में डेबिट आता है और अंडर रिकवर्ड वर्ड आया यानी अपोजिट, अपोजिट यानी आपको क्रेडिट में लिखना है और क्रेडिट का साइन है ऐड, तो ये थ्री वन टू जीरो आपका ऐड में जाएगा। ये फंडा याद रखना, under recovered opposite, over recovered same. अभी अगला एंट्री वही है बच्चों हमारी, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड यानी expense of costing, Over recovered in costing. अब क्या बोला मैंने, पहले तो सही जगह पकड़ो, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड यानी कॉस्टिंग का डेबिट, ये सही जगह है। आगे वर्ड है ओवर रिकवर्ड, अभी बताया था मैंने under recovered opposite side, over recovered same side, यानी डेबिट का डेबिट में ही रहेगा। और डेबिट का साइन है बच्चों लेस, यानी 1700 आपको लेस के अंडर लिखना है। ये चीजें आपको समझनी है। क्वेश्चन नंबर वन में नहीं हुआ था ये, क्वेश्चन नंबर टू में ओवर और अंडर आ रहा है, इसको ध्यान देना। अब बच्चों डेप्रीशिएशन फाइनेंस का भी है, डेप्रीशिएशन कॉस्ट का भी है, और जब मैंने बोला दोनों आ रहा है तो दोनों को जगह पे इनपुट कर दो। पहली बात तो डेप्रीशिएशन दोनों ही जगह पे डेबिट है, फाइनेंस का है ग्यारह हजार दो सौ और कॉस्टिंग का है बारह हजार पांच सौ। तो अब बच्चों क्या करना है, बारह हजार पांच सौ को ग्यारह हजार दो सौ से माइनस कर देना, आंसर डिफरेंस आएगा तेरह सौ का समथिंग। और तेरह सौ का साइन क्या होगा, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था, क्वेश्चन नंबर वन में बताया था, साइन इंपॉर्टेंट है। देखो बारह हजार पांच सौ बड़ा है और बारह हजार पांच सौ डेबिट यहाँ कॉस्टिंग में आ रहा है, उसका साइन लेस है, यानी जो तेरह सौ का डिफरेंस है वो लेस में जाएगा, तो आप लेस में लिखेंगे थर्टीन हंड्रेड। तो ये साइन इंपॉर्टेंट है, कॉस्टिंग का साइन है बारह हजार पांच सौ जो कि माइनस है, और डिफरेंस आपको लिखना है, डिफरेंस आपको वही लिखना है जिसका साइन बड़ा है, माइनस साइन बड़ा है, इसीलिए हमने माइनस में लिखा यानी लेस के अंडर में लिखा। तो ये चीज ध्यान देना आपको। Interest received, next entry interest received यानी इनकम, और इंटरेस्ट फाइनेंशियल एंट्री है, कॉस्टिंग में नहीं आती है। रिसीव्ड फाइनेंशियल एंट्री है, इनकम है, credit all income and gain, और क्रेडिट का साइन है लेस, यानी आठ हजार सात सौ पचास भी आपको लेस में लिखना है। Obsolescence loss in finance, again ये फाइनेंशियल एंट्री है तो सिर्फ फाइनेंस में जाएगी। लॉस बोला debit all expense and losses, और पांच हजार सात सौ का साइन बन गया ऐड का, तो आपको पांच हजार सात सौ ऐड में लिखना है। तो ये चीजें आपको ध्यान देनी है। देखो पर्टिकुलर फिर से बोला, पर्टिकुलर आप समझ जाओगे, इंपॉर्टेंट है आपको ऐड और लेस, ठीक है। अगला है provision for income tax, again financial entry है बच्चों, फाइनेंशियल एंट्री इनकम टैक्स यानी डेबिट ऑल एक्सपेंस और लॉसेस, तो फाइनेंस में डेबिट यानी ऐड का साइन लगा, तो फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड ऐड में जाएगा।
अब आता है ओपनिंग स्टॉक, दोनों जगह फाइनेंस में भी है कॉस्ट में भी है। ओपनिंग स्टॉक यानी डेबिट, फाइनेंस का बड़ा है या कॉस्टिंग का बड़ा है? कॉस्टिंग का बड़ा है, कॉस्टिंग का डेबिट बड़ा है यानी माइनस साइन बड़ा है, यानी जो भी डिफरेंस आएगा वो लेस में जाएगा। सिंपली है 54 को 52,600 से माइनस कर दो और डिफरेंस आता है 1400 का। ये साइन याद रखना, फिर से बोला, ओपनिंग स्टॉक फाइनेंस में भी डेबिट होगा, कॉस्टिंग में भी डेबिट होगा, और साइन किसका बड़ा है वो ध्यान देना, क्योंकि 54 बड़ा है, कॉस्ट बड़ा है, कॉस्ट का 54 बड़ा है, लेस यानी डिफरेंस जाएगा लेस में। अब ध्यान दो क्लोजिंग स्टॉक में सेम रूल है। पहली बात तो क्लोजिंग स्टॉक की सही जगह है क्रेडिट, आपका फाइनेंस का भी क्लोजिंग स्टॉक है, कॉस्ट का भी क्लोजिंग स्टॉक है। अब कौन बड़ा है इसके अंदर बच्चों? फाइनेंस बड़ा है, फाइनेंस 52,000 है, क्रेडिट यानी लेस साइन बड़ा है। अगेन जो भी डिफरेंस होगा वो लेस में जाएगा, यानी डिफरेंस is 2400। तो साइन याद रखे, फाइनेंस का साइन है माइनस, कॉस्ट का साइन है ऐड, तो जो साइन बड़ा है डिफरेंस वहां जाएगा। Interest charge in cost account only, बहुत अच्छी बात है, चार्ज यानी एक्सपेंस है ये, और सिर्फ कॉस्ट में डेबिट ऑल एक्सपेंस लॉसेस, और इसका साइन डेबिट यानी लेस का साइन आया। अगेन 6000 कहां जाएगा आपका? लेस में जाएगा। Preliminary expense written off, again financial entry है, और एक्सपेंस बोला यानी फाइनेंस में डेबिट, और डेबिट का साइन है प्लस ऐड, तो 950 आपको ऐड में लिखना है। ये फंडा आपको समझना है बच्चों, ये आ गया ना आपको तो बहुत सम आसान है, और सब कुछ एंट्रियां हो गई हैं तो आप सिंपली ऐड का टोटल बाहर लिखेंगे, सेम वे लेस का टोटल बाहर लिखेंगे। जब हम टोटल बाहर लिख रहे हैं इसका मतलब सबको प्लस करके बाहर लिख रहे हैं। अब 50,070 का साइन है ऐड, यानी one lakh seventy two four hundred से हम इसको ऐड करेंगे, it will be two lakh twenty two four seventy. अब बच्चों 21,550 का साइन है लेस, यानी two lakh twenty two four seventy से 21,550 माइनस कर दो तो आपका आंसर आया two lakh nine hundred and twenty. Sum शुरू हुआ था कॉस्टिंग लॉस से, तो सम एंड होगा फाइनेंशियल लॉस पे। एक चीज इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये जो आंसर फाइनल आंसर आएगा ना, इसको ध्यान देना। अगर सपोज ये आंसर नेगेटिव हो जाता, यानी माइनस साइन बड़ा होता, सपोज माइनस साइन में तीन लाख होता टोटल, थ्री लाख एग्जाम्पल, तो टू लाख में से थ्री लाख का अगर माइनस करें तो आंसर नेगेटिव आएगा। तो जब भी आंसर नेगेटिव आए तो ये चीज को चेंज करनी पड़ेगी। कॉस्टिंग लॉस से शुरू हुआ तो फाइनेंशियल लॉस नहीं, फिर फाइनेंशियल प्रॉफिट लिखना पड़ेगा। ये साइन समझना है आपको, आगे चल के बताऊंगा मैं आपको। फिलहाल तो नॉर्मल कैलकुलेशन चल रहा है तो अभी कोई हेडेक नहीं है हमारे लिए, मगर ये चीज पे ध्यान देना आपको। अगर कॉस्टिंग लॉस से शुरू हो रहा है और नॉर्मल यानी पॉजिटिव आंसर है तो फाइनेंशियल लॉस अपोजिट, और अगर आंसर नेगेटिव आया तो कॉस्टिंग लॉस फिर यहां पे लिखना पड़ेगा फाइनेंशियल प्रॉफिट। ठीक है, सब में आगे और बताऊंगा मैं ये, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। देखो ऐड और लेस होप सो आपको समझ में आया रहेगा। ये चीज को आपको अच्छी तरह से यूज करना है। यहाँ पे चार चीजें फिर से बता रहा हूं। कॉस्टिंग लॉस का साइन अलग है, कॉस्टिंग प्रॉफिट का साइन अलग है, फाइनेंशियल प्रॉफिट का साइन अलग है, फाइनेंशियल लॉस का साइन अलग है। तो आपका सम जिससे भी स्टार्ट हो रहा है वो वाला वर्किंग नोट यूज करना है, और वही आपको सही से बताएंगे ऐड में कौन जाएगा और लेस में कौन जाएगा। ठीक है बच्चों, होप सो यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.